सवाल पूछ रहे हैं नुपूर पर F.I.R सही ओवेसी पर नहीं मतलब हेट स्पीच पर तो आप सब का नंबर आएगा ना नुपूर पर F.I.R सेकुलर ओवेसी पर F.I.R कम्यूनल कैसे और यही सवाल कि नुपूर पर F.I.R इंसाफ लेकिन ओवेसी पर F.I.R बैलेंस वाद क कैसे विशाल जी आपका कमेंट इस सवाल पर विशाल जी बैजिए अमन जी मैं आप शीधियो तो पहली पार्ट अब बोलिये सर अब हैलो अभी मैं सुन रहा था तो मुझे एक बात से आपत्ति है आपत्ति यह कि भारत एक संप्रभू लोगतंत्रात्मक राज्य है और यह बात संप्रवुत्र का मतलब है कि भारत के आंतरिक मैटर में कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा तो और externally इंडिया भारत सुप्रीम है तो यह जो बार-बार बयान दिया जा रहा है भारत की भारत भारत संप्रवुरास्ट है पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू अमन जी बात क्या है आपने गौर किया होगा आज तो अफायार की बात नहीं है पुलिस अफायार दर्श कर देखतो एक धर्म को देखकर काम हुआ है कानपुर में अगर जो वीडियो आ रहा है फुट की जाती है बाकादा एक ट्यार करने की कोछिस की जाती है अरे भाई आप लोग कानून के जाता है सम्मिधान है एक तरफ तो हात में लेकर सम्मिधान की दुखाई देते हैं और दूसी तरफ़ उसी नहाया पालिका पर विस्ट्वास नहीं है नहाया में मामला जाएगा z रेच्ट लेस नहीं होता है जीनलन मौलूम एँंको ये भी मानुम में है कि भारत में लॉइस दा किंग है.. तो किस बात की द्वाई देते हैं वैसे तो संविधान .. संभिधान .. तो भारत में रहेकर संभिधान की बात करने वालेason के तहट नाई पालका प्र सवाल.. अरे पुलिस ने F.I.R. दर्ज की है ना साइटन्स फैल्स और फीगर्स में किया होगा नयाले में मामला जाएगा आप अतने तर्फ रखिएगा लेकिन नेरेटिब टूसेट किया जा रहा है क्या हिंदू लोग उसमें सामिल नहीं है और धर्म के लोग नहीं सामिल है जिन पर F.I.R. हुआ है तो सवाल ये उटता है अमन जी बार बार और रही बाद समाजवादी पार्ट्टी के प्रवग्टा दो दिन पहरे इनके प्रवग्टा हमसे टीवी डिवेट पर कह रहे थे यहां पर अमन जी अभी आपने कुछा रही है विशाल जी चिंगने चलाने से कुछ नहीं होगा मेरे कहल से वो तो कानून अपना काम करना है है हुआ हो मातम है वहाँ पर अब कहा जा रहा कि गलत हो गया यह कम्यूनल है पुल Tennessee बैलन्स करने के चकर में सब कर रही है अब यह गलत हो रहा है रहा कर की पहा है सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज ठीक है आप बुलिए डॉक्टर रिजवान एहमर जी जी अभी अभी एक महतरमा बैठी है याना उनसे मैं आर्गू नहीं करना चाहता लेकिन उन्होंने कहा कि OAC ने कौन सी भड़काओ बात की है देखिए अमन भाई मैं आप सको संबोधित कर रहा ह बेहन को नहीं कर रहा ये हम या अमन या याना तै नहीं करेंगे कि भड़काओ होता क्या है ये कोट तै करेगा ये पुलिस तै करेगी हम लोग भड़काओ को एक दाएरे में नहीं बान सकते कि जब तुम धरम का मजाक उड़ाओ के तो भड़काओ जब हिंदू काड़ाओ के तो भड़काओं नहीं पहली बात दूसरी बात जब OEC बोलता है कि जब योगी मट में चला जाएगा तुम्हें कौन बचाएगा ये हर कैटेगरी से ऐस लॉयर आम टेलिंग यू ये भड़काओं में आता है अभी कल OEC ने बोला अमन भाई जो अभी एक साहब बैठे थे और नाम मिस्कर रहा हूँ OEC ने बोला मैं मरने को तयार हूँ क्या तुम मरने को तयार हो आमन भाई ये अफगानिस्तान नहीं है जहां मरने और मारने से सरकारे बनती हैं या शिकायते दर जोती हैं ये तुम्हारा पाकिस्तान नहीं है ये एराक, सीरिया, लिबनान नहीं ह ये भारत है अभी माया का अई एम हैं वाले कि ओइसी शिकाइट ना करदे ना जी अब भारत में अगर एक मेमर ऑफ परलमेंट ये कह रहा है कि मैं मरने और मारने को तैयार हूं क्या भाहि तुम गजी हो। तुम शहीद होना चाते हो तुम यहाँ पर सिविल वार कराना चाते हो तुम जिहाद कराना चाते हो औरे चुनाओ लड़ो यार चुनाओ लड़ो महंगाई महंगाई करते रहते हो चुनाओ जीत के आओ महंगाई कम कर दो पहली बात दूसरी बात अमन भाई बहुत लोग पर गई तो ये पॉलिटिकल पार्टी मुसलिम इंटिलेक्चुल मुसलिम धरम गुरू मिडल इस से कहते कि देखिए हमारा परसनल मैटर है देश का थेंक यू वेरी मुच आप बीच में नहीं बोलिए कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी खड़ी हुई जिसने ये कहा मिडल इस से क हमारे बीच में हमारा मैटर है बीच में नहीं बोलो वो इस मारे नहीं क्योंकि ये वाकई देश दरोई हैं ये सिर्म मोदी विरोधी नहीं है ये देश विरोधी भी है और जाके मिडलीज की गोद में बैट गए लेकिन सवाल ये भी है अच्छा या ना आप बोलीजे सवा हो गया अगर पेंडराबॉक्स खुल गया तो फिर आने वाले टाइम में फिर यह कहा जाएगा कि 90 परसंडेगी समुदाय से हैं फिर परशान किया जा रहा है लोगतंत्र खत्रे में आजएगा समिधान खत्रे में फिर यह सब हो जाएगा क्योंकि अब फिर सब का नंबर आए म्यूट कर दीजिए या ना म्यूट है आपके आपके आपकी आवाज निया पर यह अनुराग बदर यह मैं आपके पास आ रहा हूँ अनुराग यही मेरा सवाल आप से है क्योंकि दंगा मामले में भी यही हुआ कि जब यह समाजवादी पार्टी के नेताओं ने का कि वह एक धर्म के लोगों को पकड़ा जा रहा है पचास के पचास चाववन के चाववन जितने गिरफ्तार हुए सारे एक ही धर्म के हैं तो कल को हेट स्पीच मामले में अनुराग भाई फिर ऐसी सकती होगी और सबका नंबर आएगा तो फिर यह तो नहीं होगा कि एक ही धर्म इने लगातार जो हेट स्पीच दी हैं लब स्पीच तो कभी दी नहीं जो हेट स्पीच की हमारे सनातन धर्म में कोई जगए नहीं है घर्णा की कोई जगए ही नहीं है शायद उन्हें मालूम ही नहीं है सनातन धर्म की बात करेंगे बीज़पी वाले लेकिन सनातन धर्म मे कोई जगह नहीं है नफरत की कोई जगह नहीं है जो नफरत की बात करता हो पाप का भागिदार होता है लेकिन यहां पे लगातार सालों से सालों से चली आ रही है मैं कहता हूँ चाहे इस समुधाय का हो या उस समुधाय का हो अगर ये कानून बना दिया जाए कि कोई भी नेता नफरत की बात करेगा उसकी जगे जेल में होगी अगर ये बात पहले से तैह हो जाती तो आज देश के अंदर में ये महौल नहीं होता यहां तो जो कोई आता है मूँ उठाता है और बोलना शुरू कर देता है आई बाए साहे कुछ भी बोलता रहता है आपने टीवी डिवेट पे जगे दे दी वो आई बाए साहे बोलने लग जाते हैं क्यों बोलने लगते पता आपको वो influence रहते हैं कि बीजेपी के प्रवक्ता तो इस तरह की बाते हैं उनका कुछ नहीं बिगड़ता है उनका पर्मोशन हो रहा है तो हम भी आयवाइसाइब बोलने लग जाए तो सभी धर्म के लोग आयवाइसाइब बोल रहे हैं मैं सब धर्म की बात कर रहा हूं हिंदू हो मुस्लिम हो सिको इसाइओ सभी आयवाइसाइब बोलना सुरू कर देते हैं क्यों भाई हिंदुस्तान है यहां के अपनी संस्कृति संसकार है यहां एक तहजीव है उस तहजीव के धार में क्यों नहीं बात होगी इसके पहले 2014 के ठेजीव, अनराग में तैजीव, अनदुस्तान एक है क्यों बात होती है? होते हैं अनुराग जी मैं सवाल पूछ सकता हूँ अगर आपकी इजाज़त हो आपने दो मिनिट बोला है सवाल पूछने के पहले एक और चीज बोल दूँ एक और चीज बोल दूँ सवाल पूछे आप लेकिन पर हूँ ये बताईए ये बीजेपी के परवक्ता कहा चले सवाल पूछे उनका जवाब कौन देगा सवाल इजाज़त इजाज़त में कोई जगा नहीं लेकिन सवाल को गाली देने वाले की आपकी पार्टी में जगा क्यों है नाम ले लेता हूँ फिर से नाम लूंगा जिनका मैंने अभी नाम लिया था M.L.C. आपके हाँ बिल्कुल हो अभी आपकी पार्टी में क्यों है क्योंकि नुपूर को निकाल दिया कोई बैक्ती सुन तो लिजे कोई बैक्ती अगर किसी भी धर्म का अपमान करेगा किसी भी धर्म के बारे में कुछ भी गलत बोलेगा कानून है कानून अपना काम करेगी और कानून को अपना काम करना चाहिए कोई वेक्ती हो आप पार्टी से नहीं निकालेगी उनको जैसे नुपूर को निकाला गया आप उनको पार्टी से नहीं निकालेगी लेकिन जो भी बोलेगा जो भी बोलेगा जो भी बोलेगा उसके ओपर कानूनी कारवाई होगी नियाला पेट पर जो कारवाई पर जो कारवाई नहीं करी वह गलत है ठीक है बोला जा सकता है कुछ भी कुछ भी कुछ भी मतलब आप आप आपकार आप कर लिडर आप को करनी पड़ रही है चलिए मैं एक पार्टी के सिनर लीडर है आपके बढ़काउँ वाशन मामले में दो साल की सजा हुए उनको आपकी पार्टी में सीनर लीडर हैं बढ़काउगा इसा आपका वो हाल है आप लोग लेक्चर दे रहे हैं क्या नाम गिनाना शुरू करूँ शफीकुर रह्मान बर्क उन्होंने बोला कुर्वानी देनी पड़ेगी तो देंगे एस्टी असन क्या कुछ नहीं बोला अब वह सिमाजमी दो साल की जेल हो गई आपके एमेल सी चार-चार नाम तो मैंने गिना दिये क्या कारवाई करी आपने सजा किस ने लिए ना ने ने पाल का है इस देश के अंदर में तो नुपर पार्टी ने कारवाई करी वो घलत थी वो दीजिए बात खतम चलिए ठीक है तो फिर नुपर नुपर को पार्टी से आप लो अब बॉल जाते तो बहतर था अब मैं रिया जी के पास जाना याना के पास लेकिन डॉक्टर इजवान कुछ कहना चाहरे है अनुड़ाग आपने 4-5 मिनिट बोला है वो आपके बीच में नहीं बोले अब भी मत बोलिएगा यह में अम मेंटेन रखेंगे डेकुरम वो जाना आपके पास आँगा विशाल जी आ रहा हूँ और वेक्सिकत हमले ना हो यह एक बात है नहीं होंगे शांट शांट डॉक्टर इजवान मुझे एक बात समझ में नहीं आती अगर बुल्डोजर गलत चलना है गलत लोगों को पकड़ा गया है तो जब भी मौले में पत्थर चलते हैं इस तरह की रॉइटिंग होती है तो बेगुना लोग फसते हैं मुझे मालूम है तो यार ऐसे हालात क्यों पैदा होने देते हो कि जुम्मे के दिन पत्थर चलाते हो और अनुराग जी जैसो को इस हमारे तकलीफ होती है क्योंकि यही इनके वोटर हैं इस हमारे ने तकलीफ हो रही है महंगाई महंगाई करते रहते हैं अरे 2022 में मौका मिला था ना महंगाई महंगाई के नाम पर चुनाओ जीत जाते हैं पिर बीच प्रूल थो चुनाओ जीतोना ठीजएं पिरेची बिच सभुण भाई अबनेफित लिचिक्श प电 TWO si फो पाई चुनाओ जितोना ऑप्र र नेखिर ही रही जो एatsun आपको पता है महँगाई से कितने लोगाख सत्या कर रहा है बेरुजगारी से कितने लोगा अत्मत्या कर रहे हैं। रिया जी